Press Conference में।
अत्याचार के लिए, हत्या के लिए प्रसिद्ध हो रही है। एक साल से कांग्रेस का सरकार है। हमारा विधानसभा में पहली बार पाकिस्तान जिंदाबाद नारा लगाया। एंड सीएम का हर एक कार्यक्रम में पाकिस्तान जिंदाबाद नारा लगाते हैं। कॉलेज का बच्चियों को अत्याचार कर रहे हैं, हत्या कर रहे हैं, फिर भी कौन अपराधी है उसको रक्षा करने का काम सरकार कर रहे हैं। Karnataka का मुख्यमंत्री राज्य का रक्षा का विचार में, लोगों का रक्षा के विचार में, नहीं तो विकास का विचार में सोचते नहीं है। खुद घोटाला में फंसे हैं मुख्यमंत्री जी खुद, उसका बीवी पार्वती siddaramaiah मैसूर का मूडा में 14 साइट्स लिए, कानून का विरुद्ध वो लिए हैं। केसरे गांव में 1992 में मूडा के लिए जमीन मूडा अधिकृत करता है, तब उसको three lakh eighty one thousand compensation देने देता है मूडा, बट पार्वती siddaramaiah नहीं लेती है, चुप रहती है। तब भी अभी का cm siddaramaiah ने मंत्री थे, 92 में वो मंत्री थे, फाइनेंस मिनिस्टर थे। 98 में 4161 होती है, तब भी वो चुप थे, तब भी वो डीसीएम थे। 2002 में siddaramaiah ने फाइनेंस मिनिस्टर थे, तब मूडा नोटिफिकेशन करता है, तब भी वो चुप थे। बाद में पार्वती siddaramaiah ने 2021 में मूडा को लिखता है, लिखती है, मुझे 50-50 के आधार पर कॉम्पेंसेशन चाहिए, मुआवजा चाहिए। 2015 में मूडा एक कानून लाता है, वो कानून में कौन जमीन देता है उसको 50% डेवलपमेंट करके देना। वो रिट्रोस्पेक्टिव नहीं था, प्रोस्पेक्टिव था। 2015 का कानून पार्वती siddaramaiah को लागू नहीं होता है क्योंकि प्रोस्पेक्टिव कानून था। मगर 2017 में वो लिख-, दबाव डालते हैं siddaramaiah ने, हमको भी कॉम्पेंसेशन देना। बाद में 2022 में पार्वती siddaramaiah को केसरे गांव में अधिकृत हुआ जमीन को, वो बहुत दूर में है, मैसूर का हाट में, सिटी में, Vijayanagar third stage and fourth stage में 14 साइट देते हैं। ये पूरा का पूरा कानून का विरुद्ध है एंड siddaramaiah खुद इसका बेनिफिशियरी है। मैं मांग करती हूं siddaramaiah इस्तीफा देना, क्योंकि वो कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट में है। मूडा से पूरा फाइल बेंगलोर का मंगवाया, ये केस को छुपाने का पूरा का पूरा कोशिश हो रही है। हर समय में siddaramaiah office of the profit post में था, अभी भी है। इसके कारण मूडा का ये बहुत बड़ा घोटाला, इसको निष्पक्षपात जांच करना, स्वतंत्र से जांच करवाना। अभी siddaramaiah उसका सत्ता का दबाव डाल के कैबिनेट में बोल के एक, एक सदस्य का रिटायर्ड जज का एक कमेटी बनाया। ये पूरा का पूरा केस को हशप करने का साजिश हो रही है। पहले भी अर्कावती लेआउट में केम्पन्ना आयोग बनाया था 2013 से 2000 18 तक siddaramaiah का सरकार थी, तब उसका ऊपर आरोप आया था अर्कावती लेआउट का। 541 साइट को डिनोटिफिकेशन करने का एक घोटाला आया था, तब केम्पन्ना आयोग का फॉर्म किए। अभी तक केम्पन्ना आयोग का, केम्पन्ना कमीशन का रिपोर्ट नहीं आया, बाहर पेश नहीं किया। क्यों नहीं किया? अभी दूसरा कमेटी बिठा रहे हैं, देसाई कमेटी, एंड एक सदस्य का कमेटी है। Karnataka राज्य का लोग कहते हैं ये पूरा का पूरा केस को छुपाने के लिए siddaramaiah कर रहे हैं, इसीलिए siddaramaiah को ऊपर एफआईआर डालना था Lokayukta. Prevention of corruption act का तहत एफआईआर डालना था। ये सीएमओ है, दबाव डाल रहे हैं, इसके कारण उसका ऊपर एफआईआर नहीं डाल रहे। मैं मांग रखती हूं siddaramaiah तुरंत इस्तीफा देना एंड ये जांच को फेस करना। दूसरा Karnataka में चल रहे दूसरा विषय में भी वो दोषी है। अभी वाल्मीकि डेवलपमेंट कॉरपोरेशन का जांच चल रही है। Valmiki development corporation ST development corporation है, हम वाल्मीकि का नाम रखे हैं इसको। चुनाव का संदर्भ में मार्च में यही साल का 187 करोड़ रुपए यूनियन बैंक से, यूनियन बैंक का ओरिजिनल अकाउंट था वसंत नगर में, तुरंत तुरंत वो चेंज करते हैं एमजी रोड को, उधर से 187 करोड़ रुपया बंजारा हिल्स का एक बैंक को जाता है, आरएम, आरएमबी बैंक, रत्नाकर बैंक। वो बैंक से पैसा जाता है वाइन शॉप, उधर से पैसा जाता है अलग-अलग दुकान को, ज्वेलरी शॉप को। चंद्रशेखर पत्र लिखता है, आत्महत्या करने के पहले एक लेटर लिखता है, इसी में बोलता है दबाव डाल के 187 करोड़ रुपया यूनियन बैंक वसंत नगर से एमजी रोड को शिफ्ट किया है, उधर से बाहर भेजा।
मेरे ऊपर प्रेशर डाल रहे हैं, इसके कारण मैं आत्महत्या कर रहा हूं। ऐसे छह पेज का पत्र लिख के वो आत्महत्या करता है। वाल्मीकि डेवलपमेंट कॉरपोरेशन का ऑफिसर। बाहर आता है केस। हम सरकार को प्रेशर डाला, आप इसका जांच करना। एसआईटी बिठाते हैं, स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम, वो कुछ नहीं करते हैं। बाद में यूनियन बैंक सीबीआई को लिखा, इसको सीबीआई इंक्वायरी करना। उसके कारण सीबीआई जांच अभी चल रही है। ईडी बहुत लोगों को अरेस्ट किया है। नागेंद्र तब मंत्री था, वो इस्तीफा दिया। ऑफिसर्स बोलते हैं ये केवल नागेंद्र का केस नहीं है, इसको दबाव डाला एंड ये पैसा बंजारा हिल हैदराबाद को पंद्रह कंपनी को गया, मुख्यमंत्री कहने से गया। मुख्यमंत्री तेलंगाना इलेक्शन के लिए पैसा दिया है, वाल्मीकि डेवलपमेंट कॉरपोरेशन को यूज किया है, उसका पैसा निकाल के हैदराबाद को शिफ्ट किया है, तेलंगाना में चुनाव में ये पैसा को खर्चा किया, ऐसा बाहर है, आ रहा है। उसका जिम्मेदारी कौन है? ये 187 करोड़ रुपया हैदराबाद जाने का पूरा का पूरा जिम्मेदारी siddaramaiah का है, क्योंकि वही फाइनेंस मिनिस्टर है, उसका कहने से ये पैसा हैदराबाद गया है। siddaramaiah चुप है। तब तब siddaramaiah ऐसे करते हैं, चुप रहते हैं एंड किसी का ऊपर केस को डालते हैं। अभी एसआईटी ने एक कौन एसआईटी को बिठाया, सीबीआई को मदद भी नहीं कर रहे हैं, कोई फाइल भी नहीं दे रहे हैं। ये दो केस में siddaramaiah का इस्तीफा हम मांग रहे हैं, इस्तीफा देना चाहिए। खुद दोषी है मुख्यमंत्री, Karnataka का मुख्यमंत्री खुद दोषी है। एंड Karnataka सरकार हाईकमांड का, कांग्रेस पार्टी का एटीएम हो गया। इसके कारण ये सब हो रही है। ये पैसा किसका कहने से तेलंगाना गया? हाईकमांड राहुल गांधी, सोनिया गांधी कहने से उधर गया, उधर दिया होगा।
Karnataka का एसटी लोगों का, परिष्ठ वर्ग का, दलित वर्ग का, उसका शिक्षा का पैसा, उसका बोरवेल का गंगा कल्याण योजना का पैसा, गरीबों का पैसा को कांग्रेस लेके अभी चुनाव करने का कोशिश तेलंगाना में किया। Karnataka में पूरा का पूरा हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का उल्लंघन करने का काम कांग्रेस सरकार कर रहे हैं। इधर कांग्रेस का नेता कॉन्स्टिट्यूशन का किताब पकड़ के पार्लियामेंट आ रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशन का किताब पकड़ के शपथ ले रहे हैं। राहुल गांधी, आप पूछिए, Karnataka में एससीपी टीएसपी का पैसा किधर गया है? शेड्यूल कास्ट के लिए ये स्टैट्यूटरी अलोकेशन रहता है हर डिपार्टमेंट में 24 परसेंट, इसी में 17 परसेंट सेवनटीन पॉइंट वन परसेंट SC का विकास के लिए जाना चाहिए हर डिपार्टमेंट का पैसा, 6.95 परसेंट एसटी के लिए जाना चाहिए, टोटल 24 परसेंट होती है। Karnataka में एससी एसटी का ये सब प्लान का पैसा गारंटी में गया है, एससी डिपार्टमेंट को नहीं गया, एसटी डिपार्टमेंट को नहीं गया है। कितना? Fourteen lakh fourteen thousand seven thirty five crore रुपया, fourteen thousand seven thirty five crore रुपया एससीपी टीएसपी का पैसा गारंटी में गया है। कॉन्स्टिट्यूशन का किताब पकड़ो एंड आरक्षण का बात करो, पूरा देश घूमो, मगर खुद मल्लिकार्जुन खड़गे का राज्य में पैसा डाइवर्ट हो रही है। मल्लिकार्जुन खड़गे चुप है, राहुल गांधी चुप है। कॉन्स्टिट्यूशन में क्या लिखा है उसका तो पढ़ो। एससी एसटी का पैसा को भी आप खा रहे हो, इसको पैसा भी घोटाला कर रहे हैं आप। महिला को मुफ्त में बस टिकट दिया था, ये गारंटी में एक है। हमारे ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर रामालिंगा रेड्डी ने प्रेस मीट किया, चार हजार करोड़ लाभ में हमारा केएसआरटीसी चल रहा है, ऐसे भाषण देके मुफ्त में दिया।
अभी केएसआरटीसी का चेयरमैन चार दिन पहले भाषण किया, मांग रखा सरकार को, केएसआरटीसी डूबने का स्थिति में है, पैसा नहीं है, सैलरी देने को पैसा नहीं है, इसीलिए हम टिकट का पैसा ज्यादा करेंगे। हमारा केएसआरटीसी डुबाने वाले हैं। गारंटी का कारण से इलेक्ट्रिसिटी बिल को डबल किया, डीजल पेट्रोल का दाम बढ़ाया थ्री एंड हाफ रुपीस, दूध का पर लीटर पांच रुपए बढ़ाया। अभी बात कर रहे हैं केएसआरटीसी का टिकट का पैसा बढ़ा दो। कैसे जीतेंगे हमारे लोग? ऐसा एक सरकार Karnataka में है। एंड अभी लोग पूछ रहे खटाखट दो पैसा आठ हजार आना चाहिए, दे दो हमको। लाइन लगाया है खटाखट का, खटाखट फटाफट देना चाहिए, नहीं आ रहे। महिला बैंक का सामने, सब जगह का पोस्ट ऑफिस का सामने लाइन लगा के रखे हैं, पांच आठ हजार रुपया खटाखट दे दो। siddaramaiah अभी चुप है। ऐसे एक सरकार Karnataka, हर हफ्ते एक घोटाला, हर हफ्ते हम भी हर हफ्ते आपको मिलेंगे, उतना केस अभी आ रहे हैं Karnataka में। आंगनवाड़ी में बच्चे को खाना खिलाना है, ये कांग्रेस वाले कहते हैं। अपेक्स बैंक में लोगों को पैसा देना है, लोन देना है, उधर कांग्रेस कहते हैं। यानी मैं siddaramaiah को मांग रखती हूँ, सरकार को मांग रखती हूँ, केवल वाल्मीकि डेवलपमेंट कॉरपोरेशन नहीं, आपने हर एक कॉरपोरेशन में पैसा लिया है, उसका जांच होना चाहिए। केवल वाल्मीकि डेवलपमेंट कॉरपोरेशन नहीं, एसटी कॉरपोरेशन नहीं, ऐसा माहौल Karnataka में चल रहा है। अभी इसका पूरा जिम्मेदारी siddaramaiah का ऊपर है। siddaramaiah खुद फाइनेंस मिनिस्टर है। siddaramaiah कहने से मूडा का घोटाला भी हुआ, उसका बीवी साइट लिया एंड उधर साइट दिया। वो खुद का डिस्ट्रिक्ट है, siddaramaiah का खुद का डिस्ट्रिक्ट है, खुद का सिटी है।
एंड 187 करोड़ रुपया हैदराबाद गया, रत्नाकर बैंक को गया, अलग अलग दुकान को गया, ये इसका पीछे siddaramaiah है। siddaramaiah इस्तीफा देना चाहिए। siddaramaiah को हाईकमांड तुरंत ही तुरंत सीएम पद से हटाना चाहिए एंड जांच करवाना चाहिए, ये हमारा मांग है।
मित्रों, पूर्व में ही मैंने कहा था कि Karnataka पर यह प्रेस आयोजित है। Karnataka से जुड़े भिन्न भिन्न सवाल सादर आमंत्रित हैं।
शोभा जी, जिस तरह से आपने आरोप लगाया कि घोटाला हुआ था एसटी कॉर्पोरेशन में, आप लोग के दबाव के बाद siddaramaiah ने ये एक्सेप्ट किया घोटाला 89.7 करोड़ का, लेकिन भारतीय जनता पार्टी कहती है कि पूरा घोटाला 187 करोड़ का है।
मेरे पास इसका आधार में डिटेल्स है, कितना पैसा किधर गया, कौन सा बैंक में गया, कौन सा चेक नंबर में गया। टोटली उसी में चंद्रशेखर भी लिखा है, मरने के पहले, कोई मरने के समय झूठ नहीं बोलता है, ऐसे बोलते हैं, वो भी लिखा है। 187 करोड़ रुपए केवल केवल उधर से हुआ, बाकी का भी जांच होना चाहिए, सरकार उ-, उसका है। चंद्रशेखर किधर रहने वाले थे? शिवमोगा में रहने वाले थे। लाइक एक ऑफिसर का नजर में 187 करोड़ रुपए का घोटाला का नजर में आया तो बाकी जगह में कितना हुआ होगा अभी पता करना चाहिए। इसको छुपाने का काम अभी सरकार कर रहा है, इसके कारण मैं मांग रखती हूँ siddaramaiah इस्तीफा देना चाहिए। मेरे पास डिटेल्स है। ट्रांजैक्शन नंबर 1 इसमें पांच मार्च 5 तारीख को गया है 5 करोड़ 35 लाख। किधर गया? Ratnakar bank limited, Banjara Hills. ये ट्रांजैक्शन नंबर 2, ट्रांजैक्शन नंबर 3, 5, ऐसा पूरा का पूरा ट्रांजैक्शन किया हुआ पेपर्स हमारे पास है। छुपाना चाहते हैं कांग्रेस, मगर छुपा नहीं सकते हैं क्योंकि अभी सीबीआई बीच में आया।
अरुण धोता, सीएनएन।
Shobha ji, uh, last week, uh, Scheduled Caste Commission had, uh, demanded some details from the Karnataka government. Now they have sent their social, uh, uh, welfare department, uh.